कि यूटुब जान रहे हैं इसमें मैं एक सिरीज चला रहा हूं जिसका नाम है इसमें मैं इसके द्वारा आप लोगों को अलग-अलग मॉडल आउग्जल रिवर्स जैसे कैन, कूड, मैं, मैं इन सब के यूज के बारें बता रहा हूं और उम्मेद ये कर रहा हूं आप लोगों को अच्छे से समझ में आ रहा होगा तथा आप लोग इसको सब्सक्राइब तथा जादा जादा सेयर भी कर रहे होंगे आज मैं आप लोगों को मस्ट के बारें बताऊंगा कि मस्ट का प्रयोग कहां करते हैं तो आगे बढ़ने से पाले मैं आप लोग उसे एक बार फिर से जुपरश्ट करना चाहता हूं कि आप लोग इस चैनल को तुरह सब्सक्राइब करने तथा अपने दोस्तों को भी सेयर करें और मर्ष्ट का इस वीडियो को पूरा देखें कि मर्ष्ट का प्रयोग कहां होता है तथा इस पोकेट इंग्लिश में भी हम इसको कहां प्रयोग कर सकते हैं तो चलिए दोस्तों अब आगे बढ़ते हैं यहां पर आप लोग देखें इकां मर्ष्ट मतलब अवस्य एक चीज को और जरूब आप लोग धियान में रखिएगा कि मर्ष्ट का मतलब कोई जरूरी नहीं है कि जब हम हिंदी में इसका ट्रांसलेट करें या हिंदी में कोई सेंटेस लिखा हूँ इंग्लिस में इसका ट् सेंटेस्टि का मतलब अवसकता से हम उसके स्टेंस को लेखेंगे कोई जरूरी नहीं हमें हिंदी में एक्षा आवस्य ही आये या अवस्य लगाएं हम जरूरत के अंसार मश्ट यूज करेंगे तो इस चीज को आप लोग ध्यान में रखिएगा ओके तो देखें लेकिन जो है हम लोग इसका ज्यादा प्रियोग करते हैं यहाँ पर देख लीजिए इसका structure क्या है किसी भी sentence में सबसे कॉले subject आएगा subject के बाद चुकि हम लोग मठ का प्रियोग पढ़ना है इसलिए मठ लिखेंगे और model of general verse के साथ हमें सब वर्व का base form आता है इसलिए वर्व का base form लगाएंगे इसके बाद other verse, other verse में हमारे object भी हो सकता है हमारा कुछ और भी हो सकता है या ऐसा भी हो सकता है कुछ ना भी रहे other verse मैंने इसलिए लिख दिया है object लिखना चाहिएता है other verse में हमारा object भी हो सकता है और compliment भी हो सकता है हो सकता है कुछ भी नह रहे तो हम जरूरत कैंसर प्रयोग करेंगे इसलिए इसको आप लोग ध्यान में रखेगा और इसके बाद फुलिष्टा रहेगा तो सब्चेट फिर मर्फ फिर क्या हो दर्ब का फ़र्फा फिर अर्दर मर्फ अब देखेजे इसका प्रयोग हम लोग कहा कहा करते हैं पहला नमबर इसका प्रयोग नेसेश्टी के लिए होता है नेसेश्टी मतलब जहां जरूरत हो बहुत अत्यावस्यक हो जहां पर अत्यावस्यक हो वहां पर हम लोग नेसेश्टी के लिए जो है इसका प्रयोग करते हैं और एक जी इसका प्रयोग हम अवस्थ के अर्थ में त मुंत के दोस्तों चाहिए उस समझ में सबस्क्राइब करें तो पहला नबर मनले है जरूरत के जाएपकर jeste record visit to the doctor, अज़ला आपको किसी को बीमारी रहे हैं तबियत खराब है तो हम लोग उसको तुरंट सलाह देते हैं You must visit the doctor you must contact the doctor you must go to the doctor, यहनि आपको तुरंट doctor से मिलना चाहिए, doctor से क्या लेना चाहिए तुरंट doctor के पास जाना तो आब यहां पर देखें तुम्हें डाक्टर के पास जाना चाहिए अब यहां पर हम भले ही अवस्य नहीं लगा रहे हैं लेकिन यहां पर हमारा अर्थ जो निकल रहा है और निसेश्टी से निकल रहा है तुम्हें दाक्तर से अवस्ता कबूध हो रहा है इसलिए जो है क्या है निसेश्टी के लिए किया जाता है इसके बाद करते हैं मस्ट का प्रयोग करते हैं जैसे एक जापला हमारा या उसको अवस्त ही अपने अध्यापकों की बात मानना चाहिए या उसे अध्यापकों की बात मानने चाहिए आपने मापकी या ममी पापकी बात माननी चाहिए यू मश्त अबए योज घृटि के लिए भी बताते हैं कि तुम्हें जो है करतब के लिए कि तुम्हें आवस्त ही अपने करतब का निर्बाहन करना चाहिए तो क्या होता है मठ का प्रयोग है ऐसे करते के लिए भी करते हैं जापर हम किसी को responsibility के रूप में बता रहे हैं कि उसकी क्या जिम्मेदारी है और उसे तुरंट करना चाहिए इसे निभाना चाहिए तो ऐसे जगा पर वह हम लोग मठ का प्रयोग करते हैं सब्सक्राइब करते हैं जैसे क्या है कि उसे अवस्ति ही क्या होना चाहिए एक डाक्टर होना चाहिए जैसे क्या होता है किसी ने पुछा मम्मी कहा है अम्मा लिजे सुबह का टायम है मम्मी किचन में जाती है खाना बनाती है तो मैं यह कहूंगा मम्मी को किचन में होना चाहिए यह अलग चीज है मम्मी किचन में है कि नहीं हो अलग चीज है तो हम बोलें दा मदर या मदर सु मदब सुट मस्ट भी इन दा किचन मम्मी को अवस्ट किचन में होना चाहिए टीचर सुट मस्ट भी इन दा क्लास टीचर मस्ट भी इन दा क्लास टीचर को और सी क्लास में होना चाहिए क्योंकि टीचर का काम है क्लास में रहना इस्टूडेंट्स, मश्टर्टे बच्चों को या स्टूडेंट्स को विध्यारत्यों के उ हुटवर्न है क्या होता है क्या होता है कि हम विश्टा कंद कराने के लिए समच्च क्या का पfour करते हैं कि यससे के क्र assumptionлем कि best कम और अगर कोई हैं कि नहीं से जैसे किसे प्रिन्सिपल के ओपिए तो लोग करेंगे आफिस में तो दआ प्रिन्सिपल मच से अन्हें वह से हो कर सकते लिए को अ अगला है कि मच का प्रयों निम्स्च का प्रियों में करता है जीसकर तो की बन मान आएगा जैसे one must not visit in the sunshine sunshine मान नहीं होता जो visit माने टालना किसी